नमस्कार दोस्तों, करीब तेईस लाख स्टूडेंट इस वक्त सड़कों पर हैं। वो हक मांग रहे हैं सरकार से। वो कह रहे हैं कि हमने जो पिछले दो तीन सालों में मेहनत की है वो बेवजह नहीं की। सपना था डॉक्टर बनने का, सिर्फ स्टूडेंट सपना नहीं देखता, उसका परिवार सपना देखता है। सपना ही नहीं देखता, उस सपने को पूरा करने के लिए परिवार और बच्चे मेहनत करते हैं। लेकिन कुछ लोगों ने उनकी इस मेहनत पर पानी फेर दिया, सपनों को तोड़ दिया paper leak करके। एक जो रैकेट पकड़ा गया पटना से, उस रैकेट के बारे में बड़े खुलासे हुए हैं। Sikandar प्रसाद यादवेंदु, Sikandar प्रसाद यादवेंदु junior engineer है और इसके संबंध बहुत हाई प्रोफाइल लोगों से है। Sikandar के संबंध पूर्व डिप्टी सीएम बिहार tejsvi yadav के पीएस प्रीतम कुमार से भी थे और इसी प्रीतम कुमार के कहने पर Sikandar प्रसाद यादवेंद्रू के भतीजे यानी साले के लड़के Anurag Yadav को एनएचआई के गेस्ट हाउस में ठहराया गया। Anurag Yadav और उसकी मां मंत्री के रिकमेंडेशन पर यानी प्रीतम कुमार के कहने पर वहां पर ठहरे, यानी तमाम सुविधाएं दी गई। एनएचआई के गेस्ट रूम में ठहरे और फिर वहीं से अनुराग को एक सेफ हाउस में ले जाया गया। सेफ हाउस में पहले से ही कई बच्चे थे, जिनमें से चार गिरफ्तार भी हो गए हैं। उनका नाम मैं बता देता हूं। एक तो यही Anurag Yadav था, दूसरा आयुष राज था, तीसरा अभिषेक था और चौथा शिव नंदन कुमार था। इनको पहली रात परीक्षा के प्रश्न पत्र दे दिए गए थे। सिर्फ प्रश्न पत्र ही नहीं दिए गए, बल्कि उनको इनके उत्तर भी रटवा दिए गए थे पूरी तरह से। और यहीं से फिर वो परीक्षा सेंटर गए थे, यानी सेफ हाउस में पूरी परीक्षा का जो प्रश्न पत्र था उसका जो उत्तर था इनको रटवा दिया गया और यहीं से फिर वो परीक्षा केंद्रों पर गए। और इन्होंने ये गिरफ्तार, तेरह लोग गिरफ्तार बिहार में हुए थे, जिनमें से चार ये स्टूडेंट हैं, परीक्षार्थी है जिन्होंने परीक्षा दी। और इन्होंने कहा कि जो परीक्षा का पत्र था, परीक्षा पत्र था, वही था जो पहले दिन इनको रटवा दिया गया था। और जैसे ही ये खुलासा हुआ, बिहार का ईओडब्ल्यू जो विभाग है उसने खुलासा किया, पूरे देश में और हंगामा मच गया। शक तो पहले ही दिन था, चार जो, जो जून को जब परीक्षा परिणाम आया उसके बाद ही शक करने लगे थे लोग कि सड़सठ लोग टॉपर थे, बड़ी संख्या में मेरिट में लोग आ रहे थे, तो शक तो पहले ही था। फिर ये जो पेपर लीक का मामला पटना में पकड़ा गया, गुजरात में पकड़ा गया, उससे तो हंगामा मच गया। और ये जो फिर खुलासा हुआ, तेरह लोग अरेस्टिंग हुए, जिनमें इनके Anurag Yadav के पिता भी थे, कई लोग थे, गार्जियंस थे, और ये लोग थे, पूरा रैकेट था Sikandar प्रसाद यादवेंद्र का।
तो इसने इन तमाम लोगों ने स्वीकार किया, हमने पैक प्रश्न पत्र लीक किया, बच्चों को रटवाया, फिर परीक्षा केंद्र ले गए। लेकिन दोस्तों आप समझिए, तमाम लोग ये कह रहे हैं कि ये तो होनहार बच्चों, योग बच्चों के ऊपर एक तरह से जुल्म है कि जिन्होंने सालों मेहनत की और उनकी जगह अयोग्य बच्चों को एक दिन पहले प्रश्न पत्र रटवा दिया जाए और फिर उनको डॉक्टर बना दिया जाए। अब आप ये समझिए कि ये जो बच्चे ये एलन में या दूसरे अलग-अलग संस्थानों में कोचिंग भी कर रहे थे, इनको अनुराग को एक, एक दिन पहले ही बुलाया था Sikandar ने कि हाँ हमारी सेटिंग हो गई, तुम आ जाओ, प्रश्न पत्र यहाँ मिल जाएगा, दिक्कत मत लो, और इनको प्रश्न पत्र मिल भी गया। लेकिन आपको जानकर ये ताज्जुब होगा कि प्रश्न पत्र मिलने के बावजूद भी इन लोगों ने परीक्षा में कुछ खास नहीं किया, बहुत कम नंबर आए। पहले मिल जाने के बाद भी, उत्तर मिल जाने के बाद भी, रटवाए जाने के बाद भी ये कितने असक्षम है और कितने ये होनहार है, इनके नंबरों से ही आप महसूस कर सकते हैं। सबसे पहले मैं जो नंबर बता रहा हूँ अनुराग का बता रहा हूँ। Anurag Yadav को 720 में से 185 नंबर मिले हैं। आप समझिए, सब एक दिन पहले प्रश्न पत्र मिल गया, उत्तर मिल गया, लेकिन ये तब भी याद नहीं कर पाया। इसको डॉक्टर बनाने के लिए ये लोग जुटे हुए थे। अगर ये डॉक्टर बन जाता तो किस तरह का डॉक्टर होता और इसके जरिए जो इलाज करने वाले लोग थे उनकी जान पर क्या आफत आती, आप समझ सकते हैं। दूसरे आयुष राज, जिसको पहले दिन प्रश्न पत्र मिल गया था, इसको भी गिरफ्तार किया गया, इसने भी स्वीकार किया, हाँ पैसे इनसे पैसे भी नहीं लिए, किसी से 40 लाख लिए गए, किसी से 32 लाख लिए गए, किसी से 30 लाख लिए गए, करोड़ों रुपए के तो चेक मिले हैं यहाँ पर Sikandar प्रसाद के पास। तो बात करते हैं नंबर की। आयुष राज के जो नंबर थे 720 में थे, वो थे 300, महज 300 नंबर ये गेन कर पाया पहले दिन प्रश्न पत्र मिलने के बाद, उत्तर मिलने के बाद। अब बात करते हैं अभिषेक की। अभिषेक भी कुछ खास कमाल नहीं कर पाया, ये भी 581 अंक ही ला पाया रटने के बाद भी, प्रश्न पत्र मिल जाने के बाद ही। शिवनंदन कुमार, शिवनंदन कुमार भी 600 से नीचे ही रहा और इसको पाँच सौ तिरासी अंक ही मिले। यानी ये थे औसत दर्जे से भी कम स्तर के स्टूडेंट जिन्होंने 24 घंटे पहले प्रश्न पत्र ले लिया, लेकिन तब भी ये उनके उत्तर याद नहीं कर पाए। ऐसे लोग पैसे के बल पर डॉक्टर बनना चाहते हैं, समाज में आना चाहते हैं, फिर क्या कमाल करेंगे आप समझ सकते हैं। जाहिर सी बात है, पेपर लीक के जरिए ये इस देश पर इस तरह के लोगों को थोपना चाहते थे जो समाज के लिए एक खतरा होने वाला था। ये आतंकवाद जैसी चीज़ है जिस पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। हालांकि केंद्र के जो शिक्षा मंत्री है Dharmendra Pradhan, उन्होंने कहा कि हम जीरो एरर जो है सुनिश्चित करेंगे, किसी को भी बख्शेंगे नहीं। एक हाई लेवल कमेटी का गठन किया जाएगा जो NTA पर एक जांच करेगी, पता करेगी कि कहाँ से ये त्रुटि हुई, कौन-कौन इसमें इन्वॉल्व थे, और सबको सख्त से सख्त कार्रवाई के जरिए उनके किए की सज़ा दिलाई जाएगी। जो एक ये हाई लेवल कमेटी है उसमें अधिकारी होंगे जो पूरी तरह से इस पर अपनी एक रिपोर्ट देंगी। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि इस पूरे मामले पर अफवाह ना फैलाए। इससे पहले जो नेट की परीक्षा थी कल, वो रद्द कर दी गई थी। हालांकि उन्होंने कहा कि हम पूरी तरह से इसमें पारदर्शिता लाएंगे और जीरो एरर की बात की कि उन्होंने कुछ भी त्रुटि नहीं छोड़ेंगे। अब देखना होगा कि सरकार इस हाई लेवल कमेटी के जरिए क्या करने वाली है, क्या परीक्षा फिर से होगी, क्योंकि स्टूडेंट्स का कहना है कि परीक्षा फिर से होनी चाहिए, क्योंकि बड़ी संख्या में घालमेल, तोल मोल, पेपर लीक, वेटेज अंक, यानी तमाम तरह के विवाद इस परीक्षा से जुड़े हुए हैं। तो अगर सरकार चाहती कि इस पर फेयर काम होता भी दिखे तो उनको पेपर फिर से कराना चाहिए। विपक्ष भी इस पर पूरी तरह से सरकार पर हमलावर है। सरकार ये कह रही है कि हम बिल्कुल फेयर काम कर रहे हैं, लेकिन फेयर काम दिखना भी चाहिए और ये तभी हो सकता है जब परीक्षा फिर से हो। हाँ, अपने आप में ये ज़रूर मैं कहना चाहता हूँ कि इस तरह की जो परीक्षा है, क्योंकि जो रैकेट पकड़ा गया है Sikandar प्रसाद यादवेंद्र का, इससे पहले कई और परीक्षाओं में भी इस तरह के ये पेपर लीक कर करवा चुके हैं। यानी ये प्रोफेशनल लोग हैं, इन इन्होंने जो है इसी तरह के काम के जरिए मोटा पैसा बनाया है, लोगों को जो है अयोग्य लोगों को जो है सीट दिलाई है, जिस पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और बल्कि ऐसी कार्रवाई होनी चाहिए जिससे ये नाजीर बन जाए और फिर कभी इस बारे में कोई सोच भी ना पाए। लेकिन अपने आप में ये बताने के लिए काफ़ी है कि ये जो नंबर इन लोगों ने लाए हैं वो इनकी क्या असलियत थी और किस तरह से इस देश के होनहार बच्चों के साथ ये लोग धोखा करते हैं। आप लोग क्या सोचते हैं ज़रूर बताएं। इस खबर को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि देश के तमाम लोगों तक, पेरेंट्स तक ये खबर पहुंचे कि अगर वो चाहते हैं कि उनका बच्चा बड़ा अधिकारी बने, डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, तो पढ़ाई के अलावा और कोई विकल्प नहीं है। क्योंकि पेपर लीक के जरिए भी अगर उनका बच्चा इसी तरह से नंबर लाएगा तब भी कोई भविष्य नहीं है। नमस्कार।